लोकसभा चुनाव से पहले chattisgarh के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के खिलाफ chattisgarh पुलिस की ईओडब्ल्यू और एसीबी विंग ने महादेव बैटिंग ऐप के मालिकों से 508 करोड़ रुपए प्रोटेक्शन मनी लेने के मामले में प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज कर लिया है। कांग्रेस ने भूपेश बघेल को राजनांदगांव से लोकसभा का प्रत्याशी बनाया है और इस एफआईआर के बाद बघेल की मुश्किलें बढ़ गई है। ईडी ने अपनी चार्जशीट में दावा किया है कि भूपेश बघेल और उनके सरकार के कई मंत्रियों और प्रशासनिक अधिकारियों को महादेव बैटिंग ऐप ने करोड़ों रुपए प्रोटेक्शन मनी दिया है। ईडी ने चंद्राकर और उप्पल के करीबी असीम दास को विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने के बाद 3 नवंबर को रायपुर की एक होटल की पार्किंग से गिरफ्तार किया था। इस दौरान असीम दास की गाड़ी और घर से पौने तीन करोड़ रुपए बरामद भी किए गए थे। असीम ने बयान में कहा कि वो ये पैसे किसी भूपेश बघेल को देने आया था। इस दौरान दास ने यह राजफाश किया था कि वो अब तक 508 करोड़ रुपए भूपेश बघेल को पहुंचा चुका है। इसी आधार पर भूपेश बघेल के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है।